हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग ठीक होंगे। आज हम आपके लिए एग्ज़ाम्स में आए हुए वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन लेकर आए हैं, जो ये hundred plus one word substitution है, जो कि एग्ज़ाम्स में आते रहते हैं, अक्सर आते रहते हैं और ज़्यादातर इसमें जो है वो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है जो आ चुके हैं। तो ये वीडियो आपके SSC MTS, SSC CGL, SSC CHSL, bank, TET, CTET और अदर जगह जहाँ भी और यूपी बोर्ड के एग्ज़ाम्स के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, पहला हमारा है <clears throat> पहला हमारा है the life the life history of a man written by himself, यानी कि <clears throat> जीवन की हिस्ट्री स्वयं के द्वारा लिखी गई। अगर कोई व्यक्ति <clears throat> स्वयं लिखता है तो उसको आत्मकथा कहते हैं और इंग्लिश में उसको क्या बोलते हैं? ऑटोबायोग्राफी। क्या बोलेंगे? ऑटोबायोग्राफी। उसके बाद अगला है, देखिए, a person who believes that there in is no God, यानी a person who believes there is no God, यानी कि वह व्यक्ति जो भगवान में विश्वास नहीं करता है, तो उसको हिंदी में नास्तिक बोलते हैं, इंग्लिश में एथियस्ट। क्या बोलते हैं? एथियस्ट। उसके बाद a medicine which counteracts the effects of poison, यानी कि ऐसी दवा जो पॉइजन के इफेक्ट्स को ख़त्म करती है, वो आपकी कहलाती है एंटीडॉट। क्या कहलाती है? एंटीडॉट। इसमें एक और बता दें, अगर यहीं पर लिखा हो a person who believes that there is God, यानी कि अगर भगवान में विश्वास करने वाला व्यक्ति है तो वो हो जाएगा थिएस्ट, यानी कि T H E I S T, यानी कि उसका ए हटा दीजिए तो थेस्ट हो जाएगा, ये हो जाएगा आस्तिक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा है, देखिए ये a person who does something not professionally but for pleasure, यानी एक व्यक्ति जो प्लेजर के लिए कार्य करता है, प्रोफेशनली नहीं करता है, उसको अमेच्योर कहते हैं। क्या कहते हैं? अमेच्योर, यानी कि अव्यवसायी उसको कहा जाता है, अमेच्योर।
उसके बाद देखिए आगे अगला हमारा क्या है, अगला है हमारा, सॉरी, देखिए, a person residing in a country और which he is not a citizen, यानी कि एक व्यक्ति ऐसे देश में रहता है जहाँ का वो नागरिक नहीं है, उसको एलियन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एलियन, विदेशी, यानी कि विदेश में रहने वाले व्यक्ति को फॉरेनर या एलियन बोला जाता है। यानी कोई व्यक्ति ऐसी जगह पर रह रहा है जहाँ पर वो देश उसका, वो वहाँ का नागरिक नहीं है, फिर भी रह रहा है तो उसको एलियन बोला जाता है। अगला है आपका that which does not bear the name of the writer, तो उसको कहते हैं एनोनाइमस, एनोनाइमस। तो इनको नोट करते जाइएगा, ये बहुत बोर्ड एग्जाम, यूपी बोर्ड का क्या तो एग्ज़ाम चौबीस तारीख को कल ही है इंग्लिश का, तो उसके लिए तो बहुत इम्पोर्टेंट है ये। इनमें से इससे बाहर नहीं आएगा, अगर ये इनमें से आप पढ़ लेते हो तो इनमें से पूरा पूरा आ जाएगा। अगला है गवर्नमेंट। अगला देखिए, government by a ruler who has unlimited power, यानी कि अनलिमिटेड पावर, ऐसा रूलर जो उसके पास अनलिमिटेड पावर होती है उसको ऑटोक्रेसी कहते हैं, यानी निरंकुशता जिसको बोलते हैं, ऑटोक्रेसी। एक व्यक्ति का शासन जो होता है उसको ऑटोक्रेसी बोला जाता है। अगला है आपका a diplo a diplomatic representative of one country in another, यानी कि एक कंट्री का, एक किसी देश का दूसरे देश में जो रिप्रेजेंटेटिव होता है उसको एम्बेसडर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एम्बेसडर, यानी कि हिंदी में उसको राजदूत बोला जाता है, एम्बेसडर, याद कर लीजिएगा इसको। अगला देखिए, अगला है a traveller in space, a traveller in space, यानी कि एक व्यक्ति जो स्पेस में ट्रैवल करता है, ट्रैवल अंतरिक्ष यात्री, और उसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? एस्ट्रोनॉट, एस्ट्रोनॉट। अगला है an assembly, an assembly of listeners, यानी कि लोगों की, सुनने वालों की भीड़, उसको क्या कहते हैं? श्रोतागण, audience. To give up the throne, to give up the throne यानी राज्य त्यागना, राज्य को त्यागने को क्या कहते हैं? एब्डिकेट, एब्डिकेट। अगला a medicine which prevents infection by killing germs, यानी कि ऐसी मेडिसिन जो इन्फेक्शन को ख़त्म करती है, इन्फेक्शन होने से रोकती है, तो वो कहलाती है एंटीसेप्टिक। ये सुनी भी है, एंटीसेप्टिक आप दवाएँ आती हैं। अगला है the science of vegetable life, यानी कि वेजिटेबल लाइफ की जो साइंस होती है उसको क्या बोलते हैं? बॉटनी, वनस्पति विज्ञान। The science of which treats of life, यानी कि जो जीवन के बारे में जो साइंस होती है वो क्या कहलाती है? बायोलॉजी, जीव विज्ञान। गवर्नमेंट बाय द ऑफिशियल्स, यानी अफसरों द्वारा अगर जो गवर्नमेंट होती है, शासन किया जाता है, उसको कहते हैं ब्यूरोक्रेसी, अफसरशाही, bureaucracy. The life history of a man written by someone else. अब देखिए वहाँ पर क्या था कि the life history of a man written by himself, स्वयं के द्वारा लिखी गई तो ऑटोबायोग्राफी यानी कि आत्मकथा हो जाती है। और अगर किसी व्यक्ति का जीवन चरित्र दूसरे के द्वारा लिखा गया है तो उसको बायोग्राफी बोलते हैं, जीवन कथा यानी जीवनी। अगला है आपका one who has narrow and prejudiced religious views, यानी ऐसा व्यक्ति जो धार्मिक कट्टरता हो जिसके अंदर, जो धार्मिक बहुत नैरो माइंडेड हो, संकुचित सोच रखता हो, उसको वाइगॉट कहते हैं। वाइगॉट कट्टर जिसको बोलते हैं, धर्मांध बोलते हैं। अगला हमारा है देखिए <clears throat> festival of the hundredth anniversary, यानी कि सौ वर्ष पूरे होने पर जो फेस्टिवल मनाया जाता है उसको क्या बोलते हैं? सेंटेनरी, शताब्दी महोत्सव, centenary. The man who eats human flesh, व्यक्ति जो ह्यूमन फ्लैश को खाता है नरभक्षी कहलाता है, कैनिबल, कैनिबल कहलाता है नरभक्षी। Place for burial other than a churchyard, यानी चर्च यार्ड जो होता है, चर्च यार्ड का जो कब्रिस्तान होता है उसके अलावा अगर कहीं किसी दूसरे स्थान पर अगर हम बरियल करते हैं जहाँ पर दफनाया जाता है लोगों को, वो सीमेट्री कहलाती है। क्या कहलाती है? कब्रिस्तान सीमेट्री। उसके बाद अगला है place for cremation of dead bodies, यानी कि जहाँ पर दाह संस्कार किया जाता है, बॉडीज का दाह संस्कार किया जाता है, वो क्रिमिटेटोरियम कहलाता है। क्रिमिटोरियम, शमशान, जिसको हम लोग शमशान बोलते हैं।
अगला है <clears throat> a person who is free from national prejudice, यानी कि ऐसा व्यक्ति जो नेशनल से नहीं पूरे विश्व से प्रेम करता हो, विश्व, पूरे विश्व को एक जैसा समझता हो, उसको विश्व प्रेमी कहते हैं, कॉस्मोपॉलिटन। कॉस्मोपॉलिटन इंपॉर्टेंट है ये। People working together in the same office और डिपार्टमेंट, यानी कि ऐसे लोगों को क्या बोला जाता है जो व्यक्ति, जो लोग एक ही सेम प्लेस पर, सेम ऑफिस में या सेम डिपार्टमेंट में काम करते हैं, उनको सहकर्मी यानी कि कलीग्स बोला जाता है। क्या बोला जाता है? कलीग्स। बिलोंग, अगला है आपका बिलोंगिंग टू द, अगला है हमारा <clears throat> belonging to the same time. एक ही समय से अगर कोई चीज़ें या कुछ लोग संबंधित संबंध रखते हैं तो उनको क्या बोलते हैं? उनको बोलते हैं कॉन्टेम्पोरेरी। कॉन्टेम्पोरेरी समकालीन, उनको क्या बोला जाता है? समकालीन बोला जाता है। अगला है आपका देखिए substance design to make the skin और हेयर मोर ब्यूटीफुल, यानी कि ऐसी चीज़ें जो बालों को और स्किन को सुंदर बना देती हैं वो सौंदर्य प्रसाधन यानी कॉस्मेटिक्स कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? Cosmetics. That can be believed, जो विश्वास किया जा सके वो क्रेडिबल कहता कहा जाता है। और यहीं पर अगर आ जाए that can not be believed, क्या आ जाए that can not be believed, तो वो क्या हो जाएगा? Incredible. That can be believed credible विश्वसनीय, और that can not be believed incredible यानी कि अविश्वसनीय। The state of being unmarried, तो वो क्या कहलाती है? सेलिबेसी, ब्रह्मचर्य। सेलिबेसी, ब्रह्मचर्य। The artist who draws the comic pictures, यानी जो व्यक्ति कॉमिक पिक्चर्स को ड्रॉ करता है उसको क्या बोलते हैं? <clears throat> कैरिकेचरिस्ट, हास्यजनक चित्र बनाने वाला। अगला है आपका देखिए ये a government of the people by the people and for the people, यानी कि ऐसी गवर्नमेंट जो लोगों की होती है, लोगों के द्वारा चलाई जाती है और लोगों के लिए ही होती है, तो उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं प्रजातंत्र, यानी कि डेमोक्रेसी, जो कि इसमें चल रही है, अपने इंडिया में भी चल रही है और देशों में भी चल रहा है। A battle और match in which neither party wins, यानी कि ऐसी, ऐसा युद्ध या मैच जिसमें कोई भी पार्टी नहीं जीतती है उसको ड्रॉ कहते हैं, अनिर्णीत draw.
वांट ऑफ रेन यानी कि वर्षा की कमी को क्या कहते हैं? सूखा कहते हैं, drought. A disease that spreads over a large area, यानी कि ऐसी डिसीज जो काफ़ी बड़े एरिया में फैलती है उसको एपिडेमिक कहते हैं। एपिडेमिक यानी कि महामारी, जैसे कि अभी कोरोना वायरस आया था, ये क्या है? <coughs> महामारी, एपिडेमिक इसको बोल सकते हैं। Articles sent from one country to another, यानी कि जब एक देश से दूसरे देश में आर्टिकल भेजे जाते हैं तो उसको निर्यात यानी कि एक्सपोर्ट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? एक्सपोर्ट। नोट भी करती जाइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। अगला है that which, that which is fit to be eaten, यानी कि वो चीज़ें जो खाने योग्य हों उनको कहते हैं एडिबल। क्या कहते हैं? Edible. A selfish person who always thinks of himself, ऐसा व्यक्ति जो अपने ही बारे में सोचता है वो आत्मश्लाघी यानी कि इगोइस्ट कहलाता है। क्या कहलाता है? Egoist. Fit to be chosen, ऐसी चीज़ जो चूजेबल हो यानी कि योग्य हो तो उसको एलिजिबल बोलते हैं, उपयुक्त। अगला है a person who leaves his country, own country and goes to live in another, यानी कि ऐसा व्यक्ति जो अपने कंट्री को छोड़कर दूसरे देश में रहने लगता है उसको एमिग्रांट कहते हैं। एमिग्रांट प्रवा, अप्र, वो सॉरी प्रवासी, एमिग्रांट। अगला a speech delivered without previous preparation, यानी ऐसी स्पीच जो बिना तैयारी के की जाती है उसको एक्सटेम्पोर कहते हैं, एक्सटेम्पोर। अगला है वर्ड्स इंस्क्राइब्ड ऑन ग्रेव्स, यानी कब्र के ऊपर जो शब्द लिखे जाते हैं उसको एपिटॉफ कहते हैं। क्या कहते हैं? एपिटॉफ। नोट करते जाइएगा इनको। One who believes in fate, वह व्यक्ति जो भाग्य में विश्वास कहता, कह, करता है उसको फेटलिस्ट कहते हैं, भाग्यवादी। That which may cause death, यानी कि जो मृत्यु का कारण हो सकता है उसको फेटल यानी घातक कहते हैं। अब देखिए a man residing in a country of which he is not citizen, वही फॉरेनर विदेशी जो एलियन होता है वही ये भी होता है, सेम कंडीशन है, सेम चीज़ है। अगला है आपका, अ, a medicine that kills germs, ऐसी मेडिसिन जो जर्म्स को मारती है जर्मिसाइड कहलाती है, कीटनाशक। क्या कहलाती है? कीटनाशक। A person who eats too much, ऐसा व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा खाता है वो कहलाता है ग्लूटन, पेटू जिसको कहते हैं, ज़्यादा खाने वाला। अगला है an office for which no salary is paid, ऐसा ऑफिस जहाँ पर सैलरी नहीं दी जाती है वो कहलाता है honorary.
ऑनरेरी, अवैतनिक। अगला है killing of a human being specially by another, यानी कि दूसरे के द्वारा व्यक्ति को अगर मारा जाता है उसको नरहत्या कहते हैं, होमिसाइड। और जो स्वयं हत्या कर लेता है, आत्महत्या कर लेता है, उसको क्या कहते हैं? सुसाइड, यानी स्वयं <clears throat> स्वयं हत्या कर लेता है उसको। अब इसमें कुछ चीज़ें आपको बता दें, अगर यहीं पर जो है मर्डर ऑफ किंग हो तो रेगिसाइड, यानी क्या, अगर राज हत्या रेगिसाइड होता है, उसका मर्डर ऑफ फादर हो तो patricide, murder of father patricide, P A T R I C I D, patricide. और यहीं पर मर्डर, मर्डर ऑफ ब्रदर हो तो फ्रेट्रीसाइड, ठीक है। उसके बाद मर्डर ऑफ इन्फेंट यानी शिशु हत्या तो इन्फेंटिसाइड। और यहीं पर अगर आ जाए आपका मर्डर ऑफ ब्रदर तो फ्रेट्रीसाइड, और मर्डर ऑफ मदर मैट्रीसाइड। और यहीं पर अगर आपका आ जाए मर्डर ऑफ सिस्टर, सिस्टर तो सोरोरीसाइड। तो ये कुछ हैं, ये, ये भी आपको याद कर लेने हैं। तो चलिए अगला है आपका that which can not be read, जो लिखा ना जा सके, वो सॉरी पढ़ा ना जा सके, इलेजिबल यानी कि अपठनीय, illegible. A person who comes to one country from another in order to settle there, यानी एक व्यक्ति दूसरे अगर जगह पर रहने के लिए आया तो उसको इमिग्रांट ग्रांट बोलते हैं, आवासी, रहने के लिए अगर आया है। अगला देखिए, that which is contrary to law, यानी कि वो जो ला लॉ के खिलाफ है, अवैधानिक, इलीगल कहते हैं उसको। फिर है capable of catching fire easily, यानी फायर को ईजिली, आग जल्दी जिसको पकड़ लेती, इनफ्लेमेबल होता है, शीघ्र आग पकड़ने वाला। फिर वन हु लैक्स नॉलेज, यानी जिसके पास ज्ञान की कमी होती है उसको इग्नोरेंट यानी कि अज्ञानी बोलते हैं। One who knows many language, वह जो बहुत सी भाषाओं को जानता है उसको लिंग्विस्ट यानी कई भाषाओं को जानने वाला, और दो भाषाओं को जानता है तो बाइलिंग्विस्ट। <clears throat> रूम और building used for scientific experiment, ऐसी जगह जो साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स के लिए यूज की जाती है उसको लेबोरेटरी यानी प्रयोगशाला बोलते हैं। हैंड रिटन मैटर उसको मैं <clears throat> मैन्युस्क्रिप्ट बोलते हैं, पांडुलिपि या हस्तलिपि। Person who is cause to suffer for a great cause, यानी कि एक व्यक्ति जो महान कार्य के लिए मरता है, शहीद होता है, उसको मार्टायर यानी कि शहीद बोला जाता है। A person working for money, एक व्यक्ति जो मनी के, रुपए धन के लिए काम करता है तो उसको मर्केरिनरी बोलते हैं, किराए पर काम करने वाला। An established principle of practical wisdom, उसको बोलते हैं सूक्ति यानी मैक्सिम। फिर उसके बाद a place where dead bodies are kept before postmortem, यानी पोस्टमार्टम से पहले डेड बॉडी को जहाँ रखा जाता है उसको मॉर्चरी बोलते हैं, मुर्दा घर। उसके बाद अगला है a person who hates mankind, एक व्यक्ति जो मानवता से घृणा करता है उसको मिसोथ्रोपिस्ट बोलते हैं, यानी मानवता से घृणा करने वाला। अगला देखिए, अगला है widely known for bad works, यानी कि गलत कार्यों के लिए जो जाना जाता है उसको नोटोरियस यानी कुख्यात बोला जाता है। Giving of special favour by a person in high position to his relatives person relatives, यानी कि जो दूस अपने रिलेटिव्स को ऊँचे पोजीशन पर पहुँचाने की कोशिश करता है उसको नेपोटिज्म यानी कि भाई भतीजावाद बोलते हैं, nepotism. Person who eat meat, वह व्यक्ति जो मीट खाता है उसको मांसाहारी यानी कि नॉन वेजिटेरियन बोलते हैं। A word or custom which is no longer in use, यानी कि एक ऐसा शब्द या कस्टम कोई भी परंपरा जो अब नहीं अब प्रचलित है उसको ऑब्सलीट यानी कि अप्रचलित बोलते हैं। दैट इज़ नॉट वाइड, जो चार चारों ज़्यादा व्यापक नहीं है उसको नैरो बोलते हैं यानी तंग। A person who looks at the bright side of the things, यानी कि एक व्यक्ति जो चीज़ों को आशा से देखता है उसको ऑप्टिमिस्ट यानी कि आशावादी कहते हैं। और a person who looks at the who dark side of the यानी who dark side of the things, dark side अगर दिया गया तो वो पेसिमिस्ट होता है यानी कि निराशावादी। A child whose parents are dead, ऐसा बच्चा जिसके माता पिता की डेथ हो चुकी हो ऑर्फन अनाथ कहलाता है। अगला देखिए, ऑल पावरफुल, ओमनीपोटेंट, सर्वशक्तिमान। A garden of fruit, orchard, फलों का बगीचा। Holding conventional beliefs in matter of religion, यानी कि जो रिलीजियन धार्मिक धार्मिक मामलों के बारे में विश्वास करता हो या उसको रूढ़िवादी कहते हैं, orthodox. That which can not be seen through, यानी कि जिसके आप आर पार ना देखा जा सके, ओपेक कहलाता है, अपारदर्शी। One who is present everywhere, वह जो हर जगह उपस्थित हो सकता है, सर्वव्यापी यानी कि ओमनी प्रेजेंट, जैसे God is omnipresent. One who knows everything, वह जो सब कुछ जानता है, सर्वज्ञ, सर्वज्ञाता, omniscient. Medical examination of a dead body, dead body का मेडिकल एग्जामिनेशन, सब परीक्षा जिसको पोस्टमार्टम बोलते हैं। A person who looks at the dark side of things, अभी हमने बताया पेसिमेंट, निराशावादी। Remedy for all kinds of disease, ऐसी दवा जो सभी बीमारियों में काम आती है, पेनेशिया कहलाती है। उसके बाद one who lives on another, यानी कि वह जो दूसरों पर निर्भर रहता है, पैरासाइट कहते हैं उसको। A lover of mankind, philanthropist. A hate of mankind, उसको मिसथ्रोपिस्ट बोलते हैं, उसको फिलोथ्रोपिस्ट। आगे देखिए, अगला है one who goes on a journey to holy place, वह व्यक्ति जो होली प्लेस यानी कि तीर्थ स्थानों पर, पवित्र स्थानों पर घूमने गया हो, उसको पिलग्रिम बोलते हैं, यानी तीर्थयात्री। Child born after the death of its father, अपने पिता की मृत्यु के बाद जन्म लेने वाला पोस्थुमस यानी कि पोस्थुमस कहलाता है। The practice of having more than one husband at the same time, यानी एक से अधिक पति रखने वाली प्रथा को क्या कहते हैं? पॉलीएंड्री, बहुपति प्रथा। अगला है one who has great love for one's country, वह जो अपने देश को बहुत ज़्यादा प्रेम करता है, पैट्रियट यानी देशभक्त। One who goes on foot, जो पैदल चलता है उसको पदयात्री यानी पेडेस्ट्रियन कहते हैं। One who lives alone and avoids people, वह जो अकेला रहता है, रिक्लस यानी कि संन्यासी कहलाता है। किलिंग ऑफ वन सेल्फ, अपने आप को मारने वाला, आत्महत्या यानी सुसाइड, ये बता चुके पीछे। One who spokes on behalf of others, जो दूसरों के लिए बोलता है वो स्पोक्समैन यानी कि स्पोक्समैन या स्पोक्स पर्सन प्रवक्ता कहलाता है। A thing which is not fresh, वह चीज़ जो अच्छी नहीं, स्टेल यानी कि बासी। One who abstains completely from alcoholic liquor, वह जो अल्कोहल से बिल्कुल दूर रहता है, उसको कहते हैं teetotaler. Person who believes that there is God, भाई थिएस्ट बता चुके हैं सबसे पहले ही ये आपको। अगला है आपका, देखिए, that which can be seen through, यानी वह जो आर पार दिखाई देता है उसको क्या कहते हैं? पारदर्शी, यानी कि ट्रांसपेरेंट। ऑफ वन माइंड और ओपिनियन, देखिए ऑफ वन माइंड और ओपिनियन, तो उसको यूनमिनस या सर्वसम्मत कहते हैं। That which difficult to believe, यानी कि जिसमें विश्वास करने योग्य ना हो, अनबिलीवेबल, अविश्वसनीय। A person who lends money at very high rate of interest, यानी कि जो एक व्यक्ति जो बड़े ऊँचे ब्याज पर रुपये धन देता है उसको अशरर कहते हैं, यानी कि सूदखोर। One who lives wholly on vegetable food, यानी कि वेजिटेबल शाकाहारी, वेजिटेरियन बोला जाता है। A person who has a long experience, उसको वेटरन बोलते हैं, यानी बहुत ज़्यादा अनुभव रखने वाले। An action taken at one's free will, यानी कि स्वेच्छा से कार्य करने वाले को वॉलेंटरी, वॉलेंट्री बोलते हैं, स्वेच्छापूर्वक जो काम करते हैं। A person where clothes are kept, यानी कि एक a place where clothes are kept, एक स्थान जहाँ पर कपड़े कपड़े रखे जाते हैं, वार्डरोब बोला जाता है। That which can not be tamed, जो जिसको पाला ना जा सके वो वाइल्ड, जंगली कहलाता है। A woman whose husband is dead, एक महिला जिसके पति मर चुके हैं, विडो, विधवा कहलाती। A man whose wife is dead, और एक व्यक्ति जिसके पति पत्नी की मृत्यु हो चुकी हो वो विडोवर यानी कि विधुर कहलाता है। तो आशा करते हैं कि ये ये जो हमने आपको आज वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बताए हैं, ये परीक्षाओं में आने वाले हैं, होते हैं। सारी परीक्षाओं में जहाँ भी इंग्लिश आती है हर जगह के लिए इम्पोर्टेंट है, तो इनको अच्छी तरह से तैयार कर लिए। ये हंड्रेड प्लस आपको हमने आप वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बनाए हैं। तो एक आपसे कहना चाहेंगे, अगर अभी तक आपने जो अगर जो मेरे चैनल पर नए हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और लाइक और कमेंट भी करें। धन्यवाद।